दोस्तों, पूरे देश में हॉस्पिटल बंद हो सकते हैं, अस्पतालों में सेवाएं प्रभावित हो सकती हैं, लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। वजह हो सकता है आपको पता हो, जो कलकत्ता में आरजी कर मेडिकल कॉलेज का केस है, जिसमें जूनियर डॉक्टर्स की हड़ताल अभी भी नौवें दिन भी जारी है। और इसी बीच FAIMA की तरफ से पूरे देश में स्वास्थ्य सेवाएं, हॉस्पिटल वगैरह को बंद करने की चेतावनी भी दी है। FAIMA यानी federation of all इंडिया मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से आज ही ये चेतावनी दी गई है, क्योंकि आपको पता होगा पिछले कुछ दिनों से जो भूख हड़ताल कर रहे हैं, कई डॉक्टरों की तो हालत भी बिगड़ गई, कई गंभीर हैं, कुछ तो बेहोश हो गए, उसके बाद ऑक्सीजन भी लगाई गई। इस बीच IMA यानी कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को भी ये लिखा कि डॉक्टरों की मांगों पर फौरन एक्शन लिया जाए। और अभी इस मामले में 200 से भी ज्यादा डॉक्टरों ने सामूहिक इस्तीफा भी दे दिया। हालांकि बंगाल सरकार ने डॉक्टरों के इस इस्तीफे को कहा कि ये तो गैर कानूनी है। अभी 10 से ज्यादा डॉक्टर भूख हड़ताल पर चल रहे हैं और डॉक्टरों की ममता सरकार से ये टोटल 9 मांगे हैं। मैंने आपको बताया भी था DLS news पर पहले भी, आप थोड़ा सा वीडियो को पॉज करके यहाँ देख सकते हैं। ये 9 ही मांगे हैं, मुख्य तौर से अस्पतालों की सुरक्षा, डॉक्टर नर्सों वगैरह की सुरक्षा और खाली पदों को भरने समेत इन 9 मांगों को पूरा करने के चलते डॉक्टर हड़ताल पर हैं। और अभी भी उस ट्रेनी डॉक्टर को भी इंसाफ नहीं मिला, तो उसकी भी ये प्रमुख मांग है। इस बीच अब देखिए, federation of all इंडिया मेडिकल एसोसिएशन यानी कि FAIMA ने यह भी चेतावनी दी है कि अगर प्रदर्शनकारी जूनियर डॉक्टरों को कोई नुकसान पहुंचाया जाता है तो वे देश भर में चिकित्सा सेवाओं को पूरी तरह से बंद कर देंगे। ये डॉक्टरों की भूख हड़ताल 5 अक्टूबर से शुरू हुई थी, जो दो चरणों में लगभग 50 दिनों के काम बंद करने के बाद शुरू हुई। भारतीय चिकित्सा संघ इंडियन मेडिकल एसोसिएशन IMA ने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से स्थिति बिगड़ने से पहले इस मामले में हस्तक्षेप करने का आग्रह भी किया। वहीं इधर निजी अस्पतालों के डॉक्टर्स ने आंदोलनरत जूनियर डॉक्टरों के साथ एकजुटता दिखाते हुए पश्चिम बंगाल में 14 अक्टूबर से 48 घंटों के लिए आंशिक रूप से काम बंद करने का आह्वान भी किया। यानी 14 अक्टूबर को तो कल पूरे बंगाल में हॉस्पिटल में सेवाएं प्रभावित रह सकती हैं और अगर डॉक्टरों के साथ कुछ अनहोनी होती है, कुछ नुकसान पहुंचाया जाता है, तो फिर देश भर में हॉस्पिटलों में हड़ताल हो जाएगी। देश भर में चिकित्सा सेवाओं को पूरी तरह से बंद करने की चेतावनी दी है बाकायदा FAIMA की तरफ से। तो अब हम सभी उम्मीद यही करते हैं कि जल्द से जल्द बंगाल सरकार डॉक्टरों की मांगे माने और उनकी मांगों को पूरा करके इस हड़ताल को खत्म करें, वरना देश भर में स्वास्थ्य व्यवस्थाएं चरमरा सकती हैं। देखते हैं बंगाल की ममता बनर्जी सरकार इस मामले पर क्या फैसला लेती है। जो भी अपडेट आएगा दोस्तों मैं आपको बता दूंगा इसी चैनल DLS news के माध्यम से। तो बिल्कुल आप मेरे साथ जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।